आरोग्य जागरूती बात करेंगे कान के बारे में दोस्तो कान शरीर का संतूलन बनाई रखने में मुख्य भुमी का निवाता है इसके अंतरिक भाग में इसके लिए तीन अरद घुमाओदार कैनल यूट्रिकल सेकुल और कई छोटी-छोटी समरचनाई होती है जिन में छोटे-छोटे विशेशकन वेवस्तित होते हैं और इस स्थिती में कैल्शेम कार्बोनेट यूक्त विशेशकन जिने अटोलित कहते हैं अपने नियोजिस्थान यूट्रिकल से हटकर दूसरी असामनने जगह पिछली घुमाओदार कैनल में पहुँच जाते हैं जिससे सिर्व गरदन की पोजिशन में बदलाव होती ही चक्कर महसूस होते हैं अगर आपको भी सर घुमाने या करवट लेने से थोड़े थोड़े समय के लिए बार बार चक्कर आते हैं तो ये कांसे समंधित समस्या हो सकती हैं जिसे बिनाइल पेरोक्सीमल पोजिशनल वल्टिगो बीपी पीवी कहते हैं तो ये चक्कर आने का एक ही मुख्य कारण है वो है वल्टिगो इसी वल्टिगो के बारे में और भी कुछ जानेंगे शहर के प्रसित दयमेस E&T स्पेशालिस्ट डॉक्टर रमेश रोहिवाल से आरुग जागरूती में चलिए दोस्तों अरुग जागरूती में हम आज वर्टिगो क्लिनिक में आये हैं जिनका मराटवडे में नाम है डॉक्टर रमेश रोहिवाल जी जो कि माजी अद्देक्ष आयमे के रहे चुके है इनका E&T में काफी अच्छा काम है आज हम उनसे जानेंगे के वर्टिगो क्या चीज होती है वर्टिगो क्यों होता है वर्टिगो को लक्षन क्या है ये लक्षन के बारे में हम डॉक्टर रमेश रोहिवाल जी से बात करना चाहेंगे प्लीज आईए सर वर्टीगो ये किसे कहते हैं वर्टीगो बीमारी क्या होती है और ये कैसा समझाए है हमारे दर्शको काप जरा जानकारी दीजेगा दर्शको नमस्कार, मैं डॉक्टर रमेश रोहिवाल, मैं कानना गसा तदने हूँ और पिछले आठ नौ वर्षों से वर्टिगो या चक्कर आने का जो शास्त्र है उसमें काफी काम कर रहा हूँ, वर्टिगो ये एक जो पेशन्स के कंप्लेंट्स होते हैं, वो कंप्लेंट का नाम है, वर्टिगो का मतलब है चक्कर आना, जैसे हम बोलते हैं फीवर है, मिन्स बुखार है, वैसा ही वर्टिगो मिन्स चकर आना है, चक्कर आने के जो कम्प्लेंट है सरदर्द के बाद में सबसे ज़्यादा कम्प्लेंट चक्कर आने के लेकर लोग अलग-अलग डॉक्टर के पास में ये परिशानी दूर करने के लिए आते हैं चक्कर आने की जो समस्या है उसमें पेशन को खुद घुमे जैसा मैसूस होता है या कभी-कभी आजू-बाजू का पूरा वातावरण घुम रहा है घर घुम रहा है इस तरह की फिलिंग आती है उसके साथ में कान में कुछ ब्लॉकिंग सेंसेशन होता है सिदे बाजु को जैसे रोलर कॉस्टर राइड में बैठने के बाद में जो फिलिंग आता आए या नाउ में बैठने के बाद में स्वेइंग जो फिलिंग आता है सर हाली में देखा गया है कि चक्कर के प्रमान बहुत जादा बुढ रहे हैं अभी वर्टीको अपने बताया है कि वर्टीको के बारे में लोगों में बहुत गहर समझ है चक्कर आया है तो सीधा पेशन बोलता है कि मैं को सर्वाइकल का प्रॉब्लम है या ऐसा कुछ तो विसके दिमाग में रेता है तो इस टाइम में पेशन ने कैसा समझना चाहिए कि वर्टीको में जो हुआ है और उसके लिए क्या टेस्ट होती है सर्वाइकल के चक्कर शुरू होने के बाद में हाथ में जैसा चीटिया चलना या हाथ में दर्द होना जिसको हम रैडिकुलोपैथी कहते हैं वह सिम्टम्स होते हैं लेकिन सर्वाइकल स्पॉंडियोशिस के विए से कभी भी वर्टिगो या चक्कर आना या समस्या नहीं आती है दूसरी चीज पेशेंट के जो दिमाग में इमिजेट आती है कि यह कुछ ब्रेन का या मेंदू का मसला है तो वैसा भी नहीं रहता है चक्कर आने के जो अलग-अलग वज़य है उसमें के साथ-सतर परसेंट जो कारण है वो कान के अंदर होते हैं कान के अंदर टीन हिस्से है जैसे बाहिय करना मद्य करना और अंतर करना अंतर करना में लैबरिंद और कॉक्लिया यह दो स्ट्रक्चर होते हैं लैबरिंद शरीर का बैलन्स समालने का काम करता है और कॉक्लिया सुन होने के वज़े से या कान की तरफ से दिमाग की तरफ जाने वाली नर्स होती है इसको वेस्टिबूलर नर्व कहते हैं इसमें कुछ गडबड होने के वज़े से पेशन को चक्कर आता है लेकिन जो बहुत आम गलत फहिमी लोगों में है कि सर्वाइकल स्वांडिलोजीस या ब इलेक्टोनिक्स में बहुत ज़्यादा एडवांसेस होने के बाद में हम अलग-अलग किसम के टेस्ट करके कान के लेबरिंद के अंदर की जो अलग-अलग स्ट्रक्चर्स है हम पिन पॉइंट डाग्नोसिस कर सकते हैं कौन से कैनॉल में फॉल्ट है लेबरिंदाइन कैनॉ जो है वो राइट सेड के तीन और लेफ सेड के तीन पेर्च में काम करते है और शरीर का बैलंस मेंने करते हैं इन नए अध्यादुनिक मशनदी के विज़े से जो फुली कॉम्पुटराइजड और लेजर असिस्टेड मशनदी है इसमें हम पेशन की जाच करके यह हम धू वेज़े से पिनपॉइंट डियागनोसी सोनी के वेज़े से एक्यूरेटली ट्रीटमेंट हो जाता है। CT scan और MRI बहुत कम बार करना पड़ता है। अकसर ऐसा देखा गया है कि पेशन्ट हमारे पास में जब आते हैं, तो इधर दर घुम गाम के CT scan, MRI, MRI angiography, MRI venography, यह सब investigation करके हमारे पास में पोचते हैं, और unnecessary उसमें बहुत ज़्यादा खर्चा भी करते हैं। जैसा देखा गया है कि आपने बताया है कि वर्टीगों को पेशन्ट चक कर आती है, ऐसा होता है। अगर मान लोग डिटेक्ट हो जाता है, टेस्ट हो जाती है, तो ऐसे पेशन्ट में सर कोईसी परकार कर टेटमेंट किया जाता है, और यह टेटमेंट कितने दिन चलता है सर और पेशन्ट को रहात कब मिल सकती है। जैसा मैंने अभी आपको बताया कि जो नए किसम के उपकरण है, जिसकी वज़े से कहा पर exactly fault है, वो हम लोग ढूंड के निकाल सकते हैं, और उसकी वज़े से बहुत ही accurate इलाज मुमकिन हुआ है। लबरिंथाइन कैनल के जो अलग-अलग problems होते हैं, उसमें सबसे common चीज है BPPV, इसमें पेशन को आइदर राइट साइड में या लेट साइड में लेटते ही, या उपर देखते हैं या नीचे देखते हैं ऐसे किसम के अलग-अलग पोजिशन में चक्कर आते हैं। तो यह latest equipment इस्तिमाल करने के बाद में हम धूंड के निकाल सकते हैं, कि एक्जैक्ली कॉनसे लबरिंथान कैनल में fault है। और accurate localization of pathology होने के बाद में, हम उसके लिए हर कैनल के लिए अलग-अलग किसम के manures है, जो head tilt करके, अलग-अलग position में head tilt करके हम patient को इलाज करते हैं। यह अलग-अलग manures जब हम करते हैं, तो patient को तुरंद relief मिलता है। उसको कोई भी प्रकार की दवा गोली लेनी नहीं पड़ती है। चकर नहीं आना, इसके लिए जो भी गोली दवा मौझूद है, वो ज्यादा से ज्यादा तीन या पास दिन लेना चाहिए। अकसर ऐसा देखा गया है कि सालों साल patient गोलिया लेते रहते हैं, जो बिल्कुल जरूरी नहीं है। और यह जो नए टेकनोलाजी के वज़े से जो वर्दार हमको मिला है। उसकी वज़े से हम पिन पॉइंट डियागनोसिस करके पेशन को जो ज़रूरी है वो मैनुवर करके तुरंत रिलीफ मिल जाता है। इस अ मैजिक ट्रीटमेंट। देखा दर्शव को ड्क्टर रमेश्रयवाल जी ने हमें काफी वर्टिगो के बारे में डीटेल्स मालूमात दिये है। अभी हम चाहेंगे क्या यह जो मशीन लाए है। वर्टिगो मशीन जो टेस्ट करने का है। इससे हम कैसा समझे का यह इससे होर्टिगो टेस्ट होता है। यह वीडियो की स्टैक मोग्राफिक किया जा रहा है। इसमें आपों के अलगवाद पूर्मेंट्स जो बैलन्स मेंटेन करने के साथ सब्सक्राइब होता है। उसका फुली दर से आपैस होता है। इससे टेस्ट के लिए कितना टाइम लगता है। इससे लिए पेशन को कोई बभी इंजेक्शन देना नहीं या बयोश करना नहीं है। इस चैर में जैसे आप देख रहे हैं। चैर में पैठा है। और उसको अलग-अलग तरह की आई मोमेंट्स हो है। अलग-अलग इमेजेस फॉलो करके जो करने है। उसका हम पूरी तरह से स्टड़ी करते है। अलग-अलग इसके पार को गैर समझे के खर्चिक होता है। यह बिल्कुर खर्चिक का पास नहीं है। और इसको जाला खर्च्च अभी ने लगाता है। अब तस मिनित के अंदर पूरा टेस्ट हो जाता है। इसको वीडियो मिस्टेट होना के बोलता है। और वर्चिक हो का पुरी तरह से डान होने के ज़रा है। यह यह टेस्ट जरूरी हो। यह लेजर असिस्टेड का फुली कॉम्टराइज वीडियो हेड इंपल्स टेस्ट है। अभी जो लेजर ब्लाट मूव होए उसकी विज़े से हमको बेसिक आइ मोमेंट्स का कैलिबरेशन मिला है। और इसके बाद में हम अलग-अलग पुजिशन में हेड को सर को प्रणक जर्ग्स देंगे। जैसे भी लाइकरल के आथक उसके बाद में है राइच एंटीर और लेंट पोस्टीरियन इस तरह के मूमेंट्स करके, राइट एंटीर ये पीर में काम करने वाले कहना लेशनी उसका हंते करने हैं। और फिर लेफ्ट एंटिरियर और राइट पोस्टिरियर ये जो पेर में काम करने वाले दो कैनॉले उसका हम पूरी तरह से अभ्यास कते हैं तो हमको राइट सेड के तीम और लेफ सेड के तीम ये सभी कैनॉल्स का पूरी तरह से फंक्शनिंग कैसे चल रहा है कि दोणोों केनॉल पेर में जो काम कर रहे हैं वो सम्मेट्रिकल काम कर रहे हैं या उसमें कुछ गड़बढ है वो पता जलता है और ये head moment के साथ में जो अलग-अलग किसर्ण के eye moment होने चाहे हैं उसके मिज़े से बी कुछ गड़बढ होती है सब्सक्राइब करें लाइक करें और बेल आइकोन दबाना ना भूले